दोस्तों, अगर आप भी गूगल पे का गूगल पे को किसी को रेफ़र करने की कोशिश कर रहे हैं और आपने अपना refer code ढूंढ लिया है, जैसे कि ये refer code ढूंढ लिया है और आप किसी दूसरे सामने वाले के मोबाइल में refer code एंटर करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन आपको refer code एंटर करने का ऑप्शन नज़र नहीं आ रहा है और आपको वह प्रॉब्लम क्यों आ रही है और किस प्रकार से आपको सामने वाले को रेफ़र करना है, जानने के लिए वीडियो आपको पूरा देखना है, एक भी स्टेप मिस नहीं करना है। दोस्तों, मैं हूं आपका अपना धीरेन्द्र सिंह बिष्ट। अभी आप देख रहे हैं Technet Me और चैनल पे नए आए हो चैनल सब्सक्राइब कर लेना, जिससे भविष्य में आपको और भी अच्छी अच्छी वीडियो मिलती रहेंगी। चलिए विस्तार पूर्वक जानते हैं कि आपको refer code एंटर कैसे करना है। दोस्तों, अगर आप भी गूगल पे को रेफर करना चाहते हैं किसी भी दूसरे व्यक्ति को, तो दोस्तों ध्यान दीजिएगा, आप उसको डायरेक्ट ही refer code शेयर करने की कोशिश ना करें, ना ही उसको डाउनलोड करवाएं। अगर किसी को आप रेफ़र करना चाहते हैं तो दोस्तों उसका मोबाइल लीजिए और मोबाइल में सबसे पहले करना क्या है, आपको ये अपना रेफरल गेट रिवार्ड के ऑप्शन पे आना है और शेयर के ऑप्शन पर क्लिक करना है। और शेयर के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में या तो आप उसको डायरेक्टली व्हाट्सएप के थ्रू व्हाट्सएप के थ्रू आप उसे शेयर कर सकते हैं। और शेयर करने के बाद में जैसे कि शेयर कर दिया और उसके अलावा आप अभी यहाँ पे शेयर कर दोगे। शेयर करने के बाद में क्या हो जाएगा, आप डायरेक्ट इसे शेयर करेंगे और शेयर करने के बाद में ये अगले के पास मैसेज पहुँच जाएगा, समझ गए ना। तो मैसेज पहुंच जाते ही अब आपको इस पर क्लिक करना है और क्लिक करते ही अगले के ये प्ले स्टोर में ओपन हो जाएगा। और ध्यान दीजिएगा दोस्तों, प्ले स्टोर में ही ओपन होना चाहिए। और यहाँ पे इंस्टॉल का ऑप्शन आ जाएगा और इंस्टॉल के ऑप्शन पे आते क्लिक करते ही आपको ये डाउनलोड हो जाएगा आपकी लिंक से। आपकी लिंक से डाउनलोड होते ही ये आप उसको रेफ़र कर पाएंगे और आप आपके द्वारा वो रेफ़र हो चुका है, ये बात ध्यान दीजिएगा दोस्तों, समझ गए। आप उसे डायरेक्ट ही refer code के माध्यम से रेफ़र नहीं कर सकते हैं। ये मेरे साथ में काफ़ी बार हुआ है और मैं इसमें काफ़ी बार धोखे का शिकार हुआ हूँ। refer code के चक्कर में हम उसको डाउनलोड करवा लेते हैं और डाउनलोड होने के बाद में वो रेफ़र नहीं होता है। इससे अच्छा तो ये है दोस्तों कि आप लिंक के थ्रू ही उसे रेफ़र करें। और बाकी आजकल के मोबाइल में तो ऑलरेडी गूगल पे इंस्टॉल आता है, क्योंकि ये सिस्टम एप्लीकेशन बन चुका है। लेकिन पुराने मोबाइल्स में, ओप्पो वीवो के मोबाइल्स में आज भी यह सिस्टम एप्लीकेशन के साथ में नहीं आता है, इसे आपको बाहर से ही डाउनलोड करना होता है। Google pay referral code डालने के चक्कर में दोस्तों आप अगले को गूगल पे डाउनलोड करा बैठोगे और गूगल पे डाउनलोड होने के बाद में आप उसे रेफ़र नहीं कर सकते। सिस्टम में एक बार एप्लीकेशन डाउनलोड हो गया गूगल पे, उसको आप रेफ़र नहीं कर सकते हैं, ये बात अटल सकते हैं। 2019 से पहले आप उसे refer code डाल के बराबर से रेफ़र कर सकते थे, लेकिन अब गूगल पे बहुत शातिर हो चुका है, उसको पता चल चुका है कि गुरु ये तो क्या है, एप्लीकेशन को डाउनलोड करा करा के पेमेंट करा करा के कैशबैक ले रहे हैं। मैं खुद काफ़ी बार ऐसे मेरे 25 से 30 रेफ़र ऐसे ख़राब हुए हैं। दोस्तों ये ना करें, आप लिंक से डाउनलोड कराएं पहले और बंदे को पक्के में रेफ़र कर दें। इसके अलावा अगर आपको गूगल पे संबंधित कोई और समस्या आती है, रेफरल में कोई समस्या आ रही है या बैंक से संबंधित कोई समस्या आ रही है, तो आप हमें कमेंट बॉक्स के जरिए अपनी समस्या को रख सकते हैं।